नमस्कार, मैं डॉक्टर योगेंद्र भदौरिया आज आपको urticaria के बारे में कुछ जानकारी दूंगा। urticaria, जिसे हम हिंदी में शीत पित्ती भी कहते हैं, यह एक चर्म रोग है जो एलर्जी के कारण होता है, मगर कुछ मामलों में यह बगैर एलर्जी के भी हो सकता है। जैसा इसका नाम है शीत पित्ती, ऐसा ही इसका कारण भी है। शीत का मतलब होता है ठंड एवं पित्त का मतलब होता है गर्म। शीत के कारण शरीर में ठंडक उत्पन्न होती है और पित्त के कारण शरीर में गर्मी उत्पन्न होती है। इस शीत पित्त पर जब हम कुछ भी ठंडा उपयोग करते हैं, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स, ठंडा पानी या वातावरण की ठंडक, तो यह वाता हमारी बॉडी इसके तुरंत अनुकूलित नहीं हो पाती है और परिणाम स्वरूप हमारा शरीर हिस्टामिन नामक टॉक्सिन्स उत्पन्न करने लगता है, जिसके कारण शरीर में लाल लाल चकत्ते एवं खुजली उत्पन्न होने लगती है। इसे हम urticaria कहते हैं। यह मुख्यतः दो प्रकार का होता है, एक्यूट urticaria एवं क्रॉनिक urticaria. एक्यूट urticaria छः हफ्तों से भी कम समय के लिए होता है और सुबह से होकर शाम तक यह ठीक भी हो जाता है। इसे हम एक्यूट urticaria कहते हैं। दूसरा है क्रॉनिक urticaria. क्रॉनिक urticaria यह छः हफ्तों से अधिक समय, महीनों एवं सालों तक रह सकता है। यह तीन महीने, दो महीने, चार महीने में कभी भी होगा और चार से पाँच से छः दिन में अपने आप ठीक भी हो जाएगा। इसे हम क्रॉनिक urticaria कहते हैं। इसका इलाज इसे homeopathy द्वारा पूर्णतः ठीक किया जा सकता है। इसमें मुख्यतः जिन दवाओं का उपयोग किया जाता है उनके नाम हैं रस्टाक्स, डलकामारा, आर्टिका यूरेंस एवं नेट्रम कार्ब। अगर आप हमारे इस बीमारी से रिलेटेड कुछ टेस्टिमोनियल या जो पेशेंट ठीक हो चुके हैं उनका वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे हमने लिंक शेयर की है, उस पर जाकर आप वीडियो भी देख सकते हैं। मैं डॉक्टर योगेंद्र भदौरिया, बहुत बहुत धन्यवाद।